अब बड़ी खबर भोपाल से, जहां सरकार ने कोरोना में दर्ज केस को वापस लेने की प्रक्रिया की शुरू, व्रेविभाग ने सभी कलेटर को दिये निर्देश, धारा 321 में दर्ज मामलों को वापस लेने के निर्देश, कोरोना प्रोटोकॉल लाफडाउन उलंगन की दर्ज हुई थी, FIR, आम जनता को पोर्ट में चल रहे केस को मिलेगी रहाद, बड़ी खबर भोपाल से हम आपको बता रहे हैं, जहां कोरोना काल में आम जनता के उपर जो भी केस हुए थे, उन सब को वापस लेने की प्रक्रिया शुरू हो गई है, सरकार ने कोरोना काल मे दर्ज केस को वापस लेने की प्रक्रिया शुरू कर दी है, ग्रेव भाग ने सभी कलेक्टरों को निर्देश दे दिये हैं, इसके लिए, साती धारा 321 में दर्ज मामलों को वापस लेने की प्रक्रिया शुरू कर दी है, ग्रेव भाग ने सभी कलेक्टरों को निर्देश वापस लेने के निर्देश दिये गए हैं इस खबर पर जाद जानकारी के लिए हमारे संबादाता गौरो गुपता जुड़ोएं जी गौरो लॉक्डाउन के समय जितने भी लोगों पर F.I.R. हुए थे सब वापस लेने के प्रक्रिया शुरू कर दी है क्या कुछ जानकारी है इसको कहा जाता है उन लोगों के लिए जो लोग लॉक्डाउन के दौरान गुंते पाए गए थे और उनके खिलाफ अगई तरह के उस दौरान दर्ज किये गए थे लोगडाउन लगा हुआ था उस समय काफ़ा थी जिसके चलते वो लोगडाउन लगाया गया था उस लोगडाउन का पालन कराने के लिए सक्तर नियम लागों किये गए थे और उन वियामू को उलंगन करते हुए कई लोगों के राताया दर्च वेती तो अब वो तभी जो एपायर है और जो तभी वो मावले है वो अब जो वापिस लिये जाएंगे ग्राव विपाग में इते लेका तभी करेक्टर उपन निद्देश जारी किया है कि जितने भी ऐस पत्वर आपको बता दें भोपाल से कबर है जहां आम जनता को कोट में जिट्टे भी केस कोरोना काल के चल रहे थे सरकार ने कोरोना काल में दर्च केस को वापस लेने के प्रक्रिया शुरू कर दी है ग्रीव भाग ने सभी करेक्टर को निद्देश चारी किये है